मैं आप सभी को और सभी देश वास्यों को गुरु परव की प्रकाश परव की धेर सारी शुबकामनाई देता हूँ आज ही देश में देव दिपावली भी मनाई जा रही है वाहे गुरु जी की फते है वाहे गुरु जी का खागसा वाहे गुरु जी की फते है जो बोले सो नहा साथ सियाकाद गुरु परव के पवीत्र परव के इस आयोजन पर हमारे साथ उपस्तित सरकार में मेरे सायोगी स्री हर्दिप स्रीपुरी जी स्री जॉन बारला जी राष्टी अलस्वंक्यक आयोग के चेर्मेन स्री लालपुरा जी सीन साब भाई रंजित सीन जी स्री हर्मित स्री कालका जी और सभी भाईयो बैनों मैं आप सभी को और सभी देश वास्यों को गुरु परव की प्रकाश परव की धेर सारी शुबकामनाई देता हूँ आज ही देश में देव दिपावली भी मनाई जा रही है विशेशकर काशी में बहुत भव्य आवजन हो रहा है लाखों दियों से देवी देवताओं का स्वागत किया जा रहा है मैं देव दिपावली के भी हार दिख्षु कामनाई देता हूँ साथिव आप सभी को पता है कि कारेकरता के तौर पर मैंने काफी लिंबा समय पंजाब की धर्ति पर बिताया है अब मैं सरकार में हूँ तो इसे भी मैं अपना और अपनी सरकार का बहुत बड़ा सोभागे मानता हूँ कि गुरुआं के इतने अहम प्रकाश परवो हमारी सरकार के दोरान आई हमें गुरु गोईन सी जी के 350 पर प्रकाश परवो मनाने का सोभागे मिला हमें गुरु तो एक बार दूर जी के 400 पर प्रकाश परवो मनाने का सोभागे मिला और जैसा अभी बताया गया लाल के लिए पर तो बहुत एक इतिहासिक और पुरे विश्व के एक संदेश देने वरा करकम था तीन साल पहले हमने गुरु नानक देव जी का पांसो पचासवा प्रकासोत सो भी पूरे उल्लाज से देश वर विदेश में मनाया साथ इन विशेस अवसरों पर देश को अपने गुरुओं का जो आशिर्वाद मिला उनकी जो प्रेणा मिली वो नए भारत के निर्मान की उर्जा बढ़ा रही है आज जब हम गुरु नानक देव जी का पांसो त्रिपनवा प्रकास परव मना रहे हैं तो ये भी देख रहे हैं किन वर्षों में गुरु आशिर्वाद से देश ने कितनी एतिहासिक उफलग्दिय हासिल की है साथियों प्रकास परव का जो बहुत सिक परंपरा में रहा है जो महत्वर हा है आज देश भी उसी तनमयता से करतव्य और सेवा परव का परकास देश के लिए प्रेना पुंच का काम कर रहा है ये मेरा सहभाग्य है कि मुझे लगातार इन अलोकिक आयोजनों का हिस्सा बनने का सेवा में सहभाग्य होने का आउसर मिलता रहा है गुरुगरन साहब को स्वीष नवाने का ये सुख मिलता रहे गुरुबानी का अमरुत कानों में पढ़ता रहे और लंगर के प्रसाद का आनद आता रहे इस से जीवन के संतोष के अनुभूती भी मिलती रहती है और देश के लिए समाज के लिए समर्विक भाव से निरंतर काम करने की बुर्जा भी अक्षय बने रहती है इस कृपा के लिए गुरु नानक देव जी और हमारे सभी गुरुओं के चरणों में जितनी बार भी नमन करूं वो कम ही होगा साथियों गुरु नानक देव जी ने हमें जीवन जीने का मार्व दिखाया था उन्होंने कहा था नाम जबो गीरत करो वंड़ चपो यानि इश्वर के नाम जब करो अपने करतवे पर चलते हुए महनत करो और आपस में मिल बाट करके खाओ इस एक बाक्य में अध्यात्विक चिंतन भी है भौतिक सम्रुदिक का सुत्र भी है और सामाजिक सम्रस्ता की प्रिणा भी है आज आज हादिके अमरित काल में देश इसी गुरु मंत्र पर चल कर 130 करोर भारत वासियों के जीवन कल्यार की बावना से आगे बढ़ रहा है आज हादिके अमरित काल में देश ने अपनी संस्कृति, अपनी विरासत और हमारी आध्यात्मीक पहचान पर गर्व का भाव जागरत किया है आज हादिके अमरित काल को देश ने करतव के पराकास्ता तक पहुंचाने के लिए करतव काल के रुप में माना है और आज़ाजी के समरितकाल में देश, समता, समरस्ता, सामाजी ग्णाए और एकता के लिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंतर पर चल रहा है यानि जो मारदरसन देश को सद्यों पहले गुरुमानी से मिला था वो आज हमारे लिए परंपरा भी है, आस्था भी है और विक्सिक भारत का बीजन भी है साथियों, गुरुगरन साहब के रूप के हमारे पात जो अमरत मानी है उसकी माहिमा, उसकी सार्थक्ता, समयव और भुगोल की सिमाओं से परे है हम ये भी देखते हैं, कि जब संकत बड़ा होता है, तो समाधान की प्रासंगिक्ता और भी बढ़ जाती है आज विश्व में जो असांती है, जो अस्तीरता है, आज दुनिया जिस मुश्किल दोर से गुजर रही है उसमें गुरुओं, गुरुओं साउक की सिक्षा है, और गुरु नानक देव जी का जीवन, एक मशाल की तरह, विश्व को दिशा दिखा रहा है गुरु नानक जी का प्रेम का संदेश, बड़ी से बड़ी खाई को पाट सकता है और इसका प्रमान हम भारत के धर्ति से ही दे रहे हैं इतनी भाशाएं इतनी बोलिया इतने खानपार रहनसन के बावजूत हम एक हिंदुस्तानी होकर रहते हैं देश के विकास के लिए खुद को खपाते हैं इसलिए हम जितना अपने गुरुओं के आदर्शों को जीएंगे हम जीतना आपसी विवयदों को दूर करके एक भारत स्रेष्ट भारत के भावना को मजबूत करेंगे हम जीतना मानोता के मुल्यों को प्रात्मिक्ता देंगे हमारे गुरुओं की वानी उत्री ही जीवनत और प्रखर्षवर से विश्व के जन जन तक पहुँचेगी हमें गुरु नानक देव जी के आशिरवाद से सिख परंपरा की गवरों के लिए निरंतर काम करने का अउसर मिला है और ये निरंतर दा लगातार बनी हुई है आपको पता होगा अभी कुछ दिन पहले ही वह उत्राखर्ण माना गाउं गया था इस यात्रा में मुझे गोविन गाड से हेमकुन साहब के लिए रोप्पे प्रोजेक्ट के सलान्यास का सोभाग बिला है इसे तरह अभी दिल्ली उना बंदे भारत एक्सप्रेस के शुरुआत्य हुई है इससे आननदपूर साहब जाने वाले जरद्दालों के लिए एक नई आउध्धुनिक सु इससे पहले गुरु गोविन सीजी से जुड़े स्थानों पर रेल सुविधाओं का अधुनितगरन भी किया गया है हमारी सरकार दिल्ली कट्रा अमृत सर एक्सप्रेस वे के निर्मान में भी जुटी है इससे दिल्ली और अमृत सर के बीच दूरी तीन-चार घंटे कम हो जाएगी इस पर इस पर हमारी सरकार 35,000 करोड रुपे से दिख खर्च करने जा रही है हर मंदिर साहब के दर्शनों को आसान बनाने के लिए यह भी हमारी सरकार का एक पुन्य प्रयास है और साथियों ये कारिय केवल सुविधा और परियतन के संभावनाओं का विशे नही है इसमें हमारे तिर्थों की उर्जा सिख परंपरा की विरासत और एक व्यापक बोद भी जुड़ा है ये बोद सेवा का है ये बोद स्नेह का है ये बोद अपनेपन का है ये बोद स्रधा का है मेरे लिए सब्दों में बताना कठीन है जब दसकों के इंतजार के बाद करत पुर्पूर साहब कोरिडूर खुला था है हमारा प्रयास रहा है कि सीख परंपराओं को ससक्त करते नहें सीख विरासत को ससक्त करते नहें आप बली भाती जानते हैं कि कुछ समय पहले अफगाणिस्तान में किस तरह हाला दुगिने से वहां हिंदू सीख परिवारों को साप जातों के महान बलिदान की स्मृति में दीर बाल दिवस्ट बनाने की शुरुःत भी देश नहें की है है जिस के कौने कौने में भारत की आज की पीड़ी भारत की आने वाली पीड़ीओ यह जाने तो सही कि इस महान धरती की क्या परंपरा रही है जिस धर्ती पर हमने जन्म लिया जो हमारी मात्र भूमी है उसके लिए साब जादो जैसा बलिदान देना करतव्य की वो पराकास्था है जो पुरे विश्व इतिहास में भी कम ही मिलेगी साथ को विभाजन के हमारे पंजाब के लोगों ने हमारे देश के लोगों ने जो बरिदान दिया उसके स्मृति में देश ने विभाजन विभीशी का स्मृति दिवस के शुरुआत मी किये है विभाजन के शिकार हिंदू सीख परिवारों के लिए हमने सीए एक कानून बना क उन्हें नागरिता देने का भी एक मार्क बनाने का प्रयास किया है अभी आपने देखा होगा गुजरात ने विदेश्ट में पीडित और प्रदाडि सिख परिवारों को नागरिता देकर उन्हें एशाद दिलाया है कि दुनिया में सिख कहीं भी है भारत उसका अपना घर है गुजरात का मुख्य मंतिर रहते हुए मुझे गुरुद्वारा कोट लखपत साब के ग्रोणोदार और काय कल्ब का चौभागी भी मिला था साथियो इन सभी कारियों के नरंतरता के मूल में गुरु नानक देव जी के दिखाये मार की कृतक्यता है इस दरंतरा के मूल में गुरु अरजिन देव और गुरु गोविन सीह के असीम बलिदानों का रण है जिसे पग पग पर चुकाना देश का करतब्य है मुझे विश्वास हैं गुरुओं की कृपा से भारत अपने सिक प्रंपरा के गौड़ों को बढ़ाता रहेगा और प्रगति के पत्पन आगे बढ़ता रहेगा इसी भावना के साथ मैं एक बार फिर गुरु चर्णों में नमन करता हूं एक बार फिर आप सभी को सभी देश वाजियों को गुरु प्रभ की अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवास